Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी लोग? मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और अभी है मॉर्निंग का टाइम। आज का वीडियो मैंने बहुत ही मतलब मॉर्निंग से स्टार्ट किया है। और मैंने सोचा कि आज और ये वीडियो ना थोड़ा सा आ, पुराना हो गया है मतलब जन्माष्टमी के आ, बाद का है। जन्माष्टमी तो मैंने मनाई नहीं थी, पर उसके बाद का ये वीडियो है। उसके दूसरे दिन से फिर मैंने थोड़ा सा व्लॉग बनाया था, उसके बाद फिर दूसरे दिन का भी है। तो ये वीडियो दो दिन का है और आप लोग समझ ही सकते हैं कि अभी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, इस वजह से मैंने वीडियो नहीं डाल पाई। बस ये बना हुआ रखा था, लेकिन मैंने इसे कंप्लीट नहीं किया था, तो आप लोगों को नहीं मिल पाया, तो थोड़ा सा लेट हो गया है। अभी मॉर्निंग की सुबह की चाय और जो टोस्ट है वो बस हम लोगों ने खाए हैं, मतलब नाश्ता नहीं हुआ है, नाश्ता अभी मैं बनाऊंगी। तो अभी मैं बना रही हूँ, सुबह सुबह मैं नाश्ते की ही तैयारी कर रही हूँ। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं दाल बना रही हूँ, तो ये सांभर है, सांभर ही बना रही हूँ। पर मैं दाल जैसे ही पहले इसको बना लूँगी और सांभर में मैं मतलब सब्जियाँ ज़्यादा नहीं डालती हूँ और डालती ही नहीं हूँ ज़्यादा। अगर रहती है लौकी बस अगर रहती है तो डाल देती हूँ, और नहीं होती है ना तो फिर नहीं डालती हूँ। तो अभी मैं ऐसे ही सिंपल सी बना रही हूँ और उसके बाद मैं इसमें आधी दाल निकाल के फिर उसके बाद मैं इसमें सांभर का जो टेस्ट है वो दे दूँगी। तो पहले दाल भी मतलब साथ के साथ दोनों काम हो जाएंगे, हाँ दोपहर का लंच भी तैयार हो जाएगा और नाश्ता भी। तो बस यहाँ मैं दाल को छौंक दूँगी। और अभी मेरी तबीयत थोड़ा बहुत ठीक है, तो इस और आप लोगों के इतने सारे कमेंट्स थे, इतने सारे क्वेश्चन थे कि सच में बहुत ही ज़्यादा मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग इतने मतलब मुझसे इतना ज़्यादा मेरी वीडियो को पसंद करते हैं, इतना प्यार करते हैं और इतना प्यार देते हैं ना। तो नहीं भी हिम्मत थी ना, तब भी मैंने आप लोगों के लिए बनाया और अच्छा लगा मुझे, मतलब थोड़ा थोड़ा करके बनाया पर अच्छा लगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा तबीयत मेरी बहुत ही ज़्यादा डाउन हो गई थी। तबीयत कुछ ऐसी ख़राब नहीं हुई है, बस यही है कि सर्दी है और खांसी है मुझे सबसे ज़्यादा, तो उसी के कारण ना बिल्कुल भी आ, कुछ नहीं कर पा रही थी मैं। खांस खांस के मेरा हाल ना बहुत ही ख़राब हो गया था, तो इस वजह से मैं वॉइस ओवर भी नहीं कर पा रही थी। अभी मैंने बहुत ही सारे इतने मतलब नुस्खे जो हैं वो अपनाए, पता नहीं मैंने क्या क्या यूज़ किया। मैंने जैसे कि लौंग भूंज कर खाई और जो मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ है ना जो उसमें आती हैं गर्म चीज़ों में, वो मैंने खाई।
और कुछ अदरक अदरक तो इतना ज़्यादा मैंने इतना चाय में डाल डाल कर पिया है और खाया है। तब जाके भी ठीक नहीं हुआ। उसके बाद मैंने दवाई भी कराई, दवाई भी खाई, अभी भी ठीक नहीं हुआ। बहुत ही ज़्यादा खांसी आ रही है, सूखी वाली खांसी तो वो आ रही है। ये बैटर मैंने कल ही बना कर रखा था और ये आधा बच गया था तो मैंने सोचा आज इडली बना लेती हूँ। उस दिन मैंने वो अप, वो बना लिए थे डोसे, आज मैं इडली बना रही हूँ। तो बस ये बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हो गया है तो इनके सारे कैबिनेट्स में ये मैं डाल दूँगी और बस इडली अभी तैयार हो जाएँगी। तो आज के सुबह के नाश्ते में ये इडली और सांभर और थोड़ा सा जो तो बस मैं यही कह रही थी कि आप लोग ना आ, कितने अच्छे अच्छे थोड़ा थोड़ा मैं बीच बीच में ना बताते भी जा रही हूँ आप लोगों को रेसिपी का और आप लोगों के सवालों के जो है ना बहुत सारे इतने प्यारे प्यारे कमेंट थे ना तो उनके भी रिप्लाई करते जा रही हूँ। ऐसा तो हो नहीं पा रहा है कि एक तो मैं कि आप लोगों को मैं सोच रही हूँ ना क्वेश्चन आंसर का वीडियो बनाऊँ, पर मैं सोच रही हूँ मेरा थोड़ा घर ना तैयार हो जाए तो मैं उसमें अपना जो क्यू एन ए का वीडियो बनाऊँगी और आप लोगों के सारे क्वेश्चन के जवाब दूँगी। तो बस वही इंतज़ार कर रही हूँ मैं।
Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सभी लोग? आज पूरे मैं परसों मैंने थोड़ा सा ब्लॉग बनाया था, उसके बाद कल बिल्कुल भी नहीं बनाया थोड़ा। और इस साल की जो जन्माष्टमी हमारी ऐसे ही निकल गई, मैंने कुछ भी नहीं किया तबीयत के कारण। तो अच्छे से ना पूजा पाठ हो पाई, ना सजावट, कुछ भी नहीं हुआ। बहुत ही सिंपल सादी सी, जैसे हम अपनी डेली रूटीन की पूजा करते हैं ना, वैसे ही पूजा हो गई। मेरे हस्बैंड और कार्तिक ने कर ली मिलकर, और मैंने नहीं की। तो बस इसी कारण हम मतलब मैं नहीं कर पाई ना कोई चीज़, ना तैयारी ना कुछ भी, तो इस वजह से इन लोगों ने ऐसे ही कर ली। और जब सारी चीज़ें तैयार रहती हैं ना तो फिर ये लोग अच्छे से कर लेते हैं। और फिर मैं भी आज जाके मैं ब्लॉग बना रही हूँ। अभी भी मतलब ठीक ठाक नहीं है गला ही मेरा, बाकी ऐसी तबीयत मेरी ख़राब नहीं है, बस ये है कि गला ना ख़राब हो गया है खांस खांस के। और खाना भी मुझसे दो दिन हो गए हैं, बिल्कुल भी कुछ नहीं खाया जा रहा गले के कारण। और सवेरे थोड़ा बहुत नाश्ता किया है तो जो कि नाश्ता रखा हुआ है, थोड़ा ही बहुत खाया है, किसी ने नहीं खाया। पराठे बनाए थे मैंने कल, जो सब्ज़ी वगैरह बनाई थी और दाल वही लेफ़्ट ओवर <laughs> मिक्स करके पराठे बना लिए थे। और इडली बनाई थी तो उसी के मैंने थोड़ी सी फ्राई करके <coughs> वो भी खा लिए और चाय भी हो गई है। और अभी मैं बाहर का काम है जो वो ख़त्म करके आई हूँ। मेरे हस्बैंड भी काम कर रहे हैं। तो सारी ईंटा जो है ना वो ऊपर पहुँचा रहे हैं छत पे। तो बाहर जो रेता का काम चल रहा था तो सुबह ना किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा था तो मैंने क्या किया कि मैं बाहर ना चाय वगैरह पीकर और फिर उसके बाद रेता छानने में लग गई क्योंकि रेता आ गई थी। तो हम लोगों ने सोचा थोड़ा बहुत काम हम लोग भी कर ले रहे हैं, क्योंकि हम देखते हैं कितनी क्या कंडीशन हो पा रही है। बहुत ही ज़्यादा मतलब हालत ख़राब हो चुकी है एक तो इस घर के चक्कर में बनने में और मेरा काम बंद है वो अलग और तबीयत ख़राब हो गई है वो अलग। तो ये सारे मतलब मिक्स होकर <laughs> सारा टेंशन हो गया। और अभी मैं आई हूँ तो मैंने सिर्फ़ बर्तन वॉश किए हैं और टाइम हो गया था खाना बनाने का, नाश्ता ही बनाया था तो अभी बज गए हैं पूरे एक। एक बज गए हैं तो मुझे बस मैंने बर्तन धोए हैं। अभी गैस ही मैं साफ़ कर रही थी तो गैस मैंने क्लीन कर ली है, बढ़िया पूरा बस मैं खाना बनाना है, भिंडी रखी है और अंदर का पूरा काम कंप्लीट है। मैंने रात को ही झाड़ू बर्तन पोछा आराम आराम से कर लिया था। सुबह ना सब्ज़ियाँ भी ली थी तो जैसे कि तैसे रखी हैं। भिंडी, बरबटी और धनिया। इनको वॉश करके और अभी मैं लंच में भिंडी बनाने वाली हूँ। भिंडी की भुजिया बनाऊँगी और रोटी बनाऊँगी। चलिए काम कर लेती हूँ। आराम आराम से सोचा तो था कि ब्लॉग नहीं बनाऊँगी, पर करती जा रही हूँ थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे। काम नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा? एक दिन अगर किचन साफ़ नहीं होती तो कितना टेंशन हो जाता है, सोचिए। <laughs> मुझे तो तीन चार दिन हो गए तीन चार दिन हो गए मैंने ठीक से ढंग से साफ़ सफ़ाई भी नहीं की है, बहुत ही ज़्यादा घर है ना ख़राब हो गया है। करते रहो तो सही रहता है, नहीं तो नहीं कर तो और नहीं भी कर कर भी लेते हैं ना तब भी ये है ना, ऐसे ही है। इतनी धूल डस्ट अभी तो फ़िलहाल आती रहेगी क्योंकि काम चल रहा है ना तो डस्ट भरती रहती है। डेली थोड़ी बहुत लेकिन साफ़ करती रहती हूँ तो सही रहता है। बहुत तेज़ वाली यहाँ पर गर्मी भी चल रही है, बहुत ही मतलब बारिश हो ही नहीं रही है जबलपुर में। यहाँ का वेदर ऐसा ही है। अभी दो चार दिन पहले ही बारिश हुई थी, अभी बिल्कुल भी बारिश बिल्कुल नहीं हुई है। तो इस गर्मी से भी बहुत ही ज़्यादा परेशान है, बहुत ही ज़्यादा। सॉरी, बहुत बेकार वाली गर्मी लग रही है।
एक दो दिन हुए तो मतलब दो तीन दिन हो गए मेरे वीडियो नहीं पहुँच पाए तो आप लोगों ने इतने सारे कमेंट मतलब पूछा, इतना ख्याल करते हैं, इतना ज़्यादा मतलब मुझे सपोर्ट करते हैं। सच में बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कि आप लोग मेरे सेहत के बारे में पूछ रहे थे सब लोग। तो फ़िलहाल तो मैं अभी थोड़ा बहुत ठीक हूँ, पूरे से नहीं हुई हूँ, क्यों झूठ बोलूँ, थोड़ा सा ठीक हूँ। फिर भी मैं काम कर ही रही हूँ, काम तो करना ही पड़ेगा, क्या कर सकते हैं, घर का काम नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा। अच्छा, आप लोग बहुत से मेरे घर के बारे में पूछ रहे थे, होम टूर कराइए घर का। अगर आप लोग पुराना वाला होम टूर देखना चाहते हैं ना तो वो मेरे आ, उसमें चैनल पर है होम टूर का अलग से वीडियो, बहुत छोटा सा ही है, आप लोग देख लीजिएगा। और नया वाला देखना चाहते हैं तो प्लीज़ इसको थोड़ा सा कंप्लीट हो जाने दीजिए। तो बस ये थोड़ा ही दिन का काम है, उसके बाद मैं आप लोगों को नया वाले घर का होम टूर कराऊंगी। तो अभी तो फ़िलहाल पुराना वाला है, आप लोग देख लीजिएगा। तो मैं सोच रही हूँ बस थोड़ा सा ये हो जाए, फिर हम आप लोगों को अच्छे से वीडियो शेयर करूँगी और अपनी रूटीन पर आ जाऊँगी। फ़िलहाल अभी तबीयत के कारण बिगड़ गई सेहत, इस वजह से। और ये है आज मतलब अभी घर दिखा रही थी तो ये नेक्स्ट मॉर्निंग की क्लिप है। आ, जो मैंने इडली बनाई थी वो पिछले दिन की थी, आज नेक्स्ट मॉर्निंग है। तो इडली बची हुई थी, उसका मैंने थोड़ा सा नाश्ता बनाया था और कुछ पराठे बना लिए थे, चाय बना ली थी, तो ये नाश्ता वगैरह हो गया था। नाश्ता वगैरह करने के बाद फिर मैं यहाँ पर नहा के तैयार वैयार हो गई थी। अच्छा, थोड़ा सा नहा कर तैयार वैयार हो जाओ। अभी मैं इतने दिनों से ना सच में तैयार तक नहीं हुई थी ना, तो अच्छा सा नहीं लग रहा था, बीमार बीमार जैसी लग रही थी। जैसे तैयार हो जाओ ना तो लगता ही नहीं कि हम बीमार हैं, तो ऐसा रहता है। तो आज दोपहर के लंच में मैंने बनाया है भिंडी की भुजिया और रोटियाँ। तो मैं खाना खा रही हूँ, सबने खाना खा लिया है, बस मैं ही खा रही हूँ। तो बस आप लोग इतने सारे आप लोगों के क्वेश्चन हैं, सबका रिप्लाई तो मैं नहीं कर पा रही हूँ एक बार इसी बार में वीडियो में, थोड़ा थोड़ा करते जाऊँगी। और आज मैंने इतने सारे मतलब तीन दिनों में ना आप लोगों के आज इतने सारे कमेंट्स और क्वेश्चन पढ़े, तब जाके मुझे बड़ा सुकून सा मिला। तो फिर मैंने वीडियो आप लोगों के लिए ये कंप्लीट किया। मैंने मोबाइल तक नहीं उठाया था, मैंने एक भी कुछ भी नहीं किया था, सच यकीन माने आप लोग, कुछ भी नहीं किया मैंने। तो अच्छा लगा आप लोगों ने इतना सारा ढेर सारा मेरे लिए प्यार सपोर्ट हर चीज़ हाँ मेरी फ़िक्र करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
और बस थोड़ा सा ठीक हो जाऊँ, फिर मैं अपने रूटीन पर आ जाऊँगी और अच्छे अच्छे ब्लॉग्स आप लोगों के लिए शेयर करूँगी। तो इसी तरह बस आप लोग मेरा साथ देते रहें, मुझे अच्छा लगता है। और बहुत सारे मतलब ऐसे भी क्वेश्चन हैं जो नए नए मेरे न्यू सब्सक्राइबर लोग जोड़ते हैं ना तो उनको पता भी नहीं होता है ज़्यादा तो उनके भी रिप्लाई मुझे करने हैं। कमेंट्स में सब लोगों के पढ़ती हूँ, आप लोग ये मत सोचिएगा कि मैं कमेंट्स नहीं पढ़ती हूँ, सबके पढ़ती हूँ मैं, पर मैं किसी चीज़ का वेट करती हूँ ना। कहते हैं कि कोई चीज़ अगर सही टाइम पे हो तो ज़्यादा अच्छा लगता है, ऐसे किसी भी टाइम पे दो तो फिर अच्छा भी नहीं लगता। और एक सरप्राइज़ टाइप का रहता है जब उसी अच्छे से टाइम पे आप लोगों को जवाब मिलते हैं। तो बस उसी का वेट कर रही हूँ। और यहाँ पर फिर शाम का टाइम होने के बाद मतलब खाना पीना खाने के बाद मैं फिर लेट एट गई थी। हाँ शाम को फिर नल आए तो मैंने पानी वानी भरा, कपड़े वपड़े भी धुल दिए और लास्ट में मैंने गेहूँ भी धोए। आज से मैंने गेहूँ धोना स्टार्ट कर दिया। अभी दो महीने, तीन महीने शायद नहीं धुले, तीन महीने लगभग नहीं धोए। हाँ कहते हैं कि नहीं धोते हैं, वो जो भी सावन का महीना जो भी होता है उसमें गेहूँ नहीं धोए जाते हैं, मेरी मम्मी कहती हैं, इसलिए मैंने नहीं धोए। तो मम्मी ने खुद मना किया था और आप लोगों ने खुद देखा होगा, मम्मी मेरे घर आ आई थी, दो बार मेरे गेहूँ साफ़ किए दो महीने, तो बस वही बनाकर बस यूज कर लिए थे। और उसके बाद फिर मैंने आज से धोना स्टार्ट कर दिया। तो बस इनको मैं छत में फैला दूँगी, अभी तो रात भर रख दूँगी, सुबह मैं इनको फैला दूँगी तो ये अच्छे से सूख जाएंगे। यहाँ तो बारिश हो ही नहीं रही है, एक दो दिन हो गए हैं, दो तीन दिन लगभग तो बारिश हो ही नहीं रही है, पता नहीं क्यों। तो यहाँ का वेदर ऐसे ही चल रहा है। <coughs> अभी लाइट वाइट मैंने जला दी है शाम की, शाम के छः साढ़े छः बज रहे हैं अभी लगभग। तो यहाँ पर मेरा सारा काम कंप्लीट है, नीट एंड क्लीन सारी चीज़ें। अभी मैं थोड़ा सा चाय वगैरह पीऊँगी, अंदर की लाइट जलाने आई थी तो चाय रखी हुई थी थोड़ी सी, अभी मैंने चार ही बजे बनाई थी, वही मैं रखी हुई है, तो मैं सोच रही हूँ इसको पी लेती हूँ। तो आप लोगों के सारे कमेंट्स के रिप्लाई मैं पूरे कवर करूँगी थोड़ा थोड़ा करके वीडियो में, आप लोग वेट कीजिए थोड़ा सा। तो आज का वीडियो बहुत थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़। तो आज का वीडियो हम यहीं पे एंड करते हैं। मैं मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye और अपना ख्याल रखें।